हेलो एवरीवन, मैं पुष्पा राजपूत, pushpa ki rasoi में आप सबका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, जैसे कि आप आपको पता ही है कि जन्माष्टमी का त्यौहार हो चुका है और सभी लोगों ने बहुत एंजॉय भी किया होगा। तो आज आपकी पुष्पा लेके आई है karela की बहुत ही स्पेशल रेसिपी। एक बार इसको फ्रेंड्स ज़रूर देखिए। karela जो होता है हमारी सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है और ख़ास करके जिनको डायबिटीज़ है, शुगर है, उनके लिए तो ये रामबाण है। और जिन लोगों को शुगर है वो karela की यदि सब्जी खाएंगे तो उनका शुगर जो होता है काफ़ी हद तक कंट्रोल रहता है। तो फ्रेंड्स, कुछ खाएं या ना खाएं, karela की sabji को आपको ज़रूर खाना चाहिए। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है और बहुत ही गुणकारी है। इसके फ़ायदे तो इतने सारे हैं कि मैं आपको बता नहीं सकती हूँ। तो कई लोग क्या करते हैं, karela बहुत ही करवाते हैं तो इसकी वजह से वो खा नहीं पाते हैं। तो आज आपकी पुष्पा ऐसी इसकी सब्जी बनाने वाली है जिससे आपके बच्चे भर भर के खाएंगे और ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। तो फ्रेंड्स, चलिए चलते हैं इसको बनाने के लिए। तो मैंने यहाँ पे आधा किलो karela लिया हुआ है जो मैं अपने पूरे परिवार के लिए बना रही हूँ और आपको जितना भी बनाना हो उसके हिसाब से आपको karela को ले लेना। फ्रेंड्स, मैंने karela की बहुत सारी सब्जी डाली हुई है और मैंने छिलका वाली भी इसकी सब्जी डाली हुई है। यदि आप छिलके सहित बनाना चाहते हैं तो आप इसका वीडियो देख सकते हैं। तो इसके लिए मैंने क्या किया, सबसे पहले तो karela को धुल लिया है। इसके बाद मैं थोड़ा थोड़ा सा ऊपर का जो छिलका है इसको निकाल करके अलग कर दूंगी, क्योंकि आज जो बना रही हूँ मैं बगैर छिलके से ही karela बना करके तैयार करूँगी। तो अब आपको क्या करना, जैसे ही आपका ये छिलका निकल जाएगा तो आपको ले लेना है एक बर्तन और बर्तन में डाल देना है आपको इसमें पानी। इतना पानी डालना है जितना कि ये karela इसमें हमारे डूब सकें। तो अब हमें इसके कड़वाहट हटाने के लिए आपको ले लेना है नमक। तो ये मैंने खाने वाला जो सादा नमक होता है वही वाला नमक डाला है। अब हम क्या करेंगे, जो karela है, karela को बीज को हम काट लेंगे। तो कई कई karela में क्या होता है कि पके हुए बीज निकल जाते हैं, तो इसको हम निकाल करके अलग कर लेंगे। तो इस तरह से karela के हम कम से कम छः छः सात सात पीस काट करके तैयार कर लेंगे। ये आप अपने अनुसार ही काट लीजिए, आपको जैसे भी बनाने में सही लगे उसके हिसाब से आप लंबे या गोल काट करके तैयार कर सकते हैं। तो इस तरह से देखिए, मैंने एक karela के कम से कम आठ आठ पीस कट करे कट करके तैयार कर लिए हैं। और मैं ये लंबे लंबे स्लाइस जैसे काट रही हूँ, आपको जैसे भी काटना हो आप उसके हिसाब से काट लीजिए। ध्यान रखिए इसमें कुछ बीज जो कड़े होते हैं इनको हमें निकाल करके अलग कर लेना है। और इन बीजों को हम निकाल करके फ्रेंड्स फेंकेंगे नहीं, इसको हम गार्डन में डाल देंगे ताकि हमारे जो इसके जो बीज हैं वो हम इसके जमा करके पेड़ इसकी सब्जी उगा सकें। तो इस तरह से हमें पानी में इनको दो चार बार अच्छे से हाथों से डुबाते हुए इनको अच्छे से थोड़ा सा एक मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे ताकि इनका जो कड़वाहट है वो सारा निकल जाए। इसके बाद फ्रेंड्स ले लेना है कढ़ाई। कढ़ाई आप कोई भी ले लीजिए, इसमें हमें डाल देना है 200 ग्राम के करीब तेल। तो मैंने यहाँ पे आधा किलो karela लिया हुआ है, तो इसमें आपको 200 ग्राम तेल लगेगा ही लगेगा, क्योंकि जब karela बनाते हैं तो इसमें तेल से ही ये सब्जी बन करके तैयार होती है। और यदि आप बगैर तेल के भी बनाना चाहते हैं तो इसकी भी मैंने रेसिपी डाली हुई है, आप वो भी देख सकते हैं। तो इस तरह से जब आपका तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसमें हम डाल देंगे फ्रेंड्स अपने ये karela. अब karela को पकने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, तब तक हम मसाले इसके लिए तैयार कर लेंगे। तो उसके लिए हम ले लेंगे प्याज, हरी मिर्च, साथ में थोड़ा सा अदरक, लहसुन और दो टमाटर। तो ये खटाई के लिए हम इसमें टमाटर यूज करेंगे। तो जब तक ये karela हमारे तेल में अच्छे से पक नहीं जाते, हमें इसको तब तक पकाना है जब तक ये अच्छे से बिल्कुल भी इनका कलर चेंज नहीं हो जाएगा। ये काफ़ी अभी देख रहे होंगे हरे दिख रहे हैं और पकने के बाद इनका कलर चेंज हो जाएगा। तो यहाँ साथ ही में मैंने फ्रेंड्स बनाई हुई है बटर स्कॉच क्या यहाँ पे चावल की खीर। तो एक बार इसको भी ज़रूर देखिए, ये खाने में बहुत ही लाजवाब है। आपने कई बार खीर बनाई होगी, पर आज जो मैं बना रही हूँ बहुत ही स्पेशल है। तो सबसे पहले चीनी को ले लेना है, चीनी को डाल देना है कढ़ाई और गैस को कर देंगे हम तेज़ और धीरे धीरे आप देखेंगे कि चीनी आपकी अपने आप से ये मेल्ट हो जाएगी। और इसके बाद हमें पानी और कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, सीधे हम डाल देंगे इसमें दूध। तो ये मैंने फुल मिल्क क्रीम वाला दूध लिया हुआ है एक लीटर और यहाँ मैंने चावल थोड़ा सा एक मिनट पहले पानी में भिगो करके रख दिए थे। तो इस तरह से हमें चावलों को थोड़ा सा हाथों से मसल लेना है और जैसे ही हमारा दूध यहाँ पे थोड़ा सा पक जाएगा और आप देखेंगे कि जो हमने कैरमलाइज बनाया वो अच्छे से इसमें मिक्स हो जाएगा। तो यहाँ देखिए चावल को भी हमें हल्का सा मसल लेना है और बस इसमें चावल को हमें छोड़ देना। तो एक लीटर दूध में मैंने यहाँ पे एक मुट्ठी चावल लिए हुए थे जो पचास ग्राम के करीब होंगे। और जैसे ये हमारे चावल अच्छे से दूध में मिक्स हो जाएंगे तो हम डाल देंगे इसमें चार इलायची और ढेर सारे ड्राई फ्रूट। तो ये हमारी देखिए कैमराइज वाली बटर स्कॉच सॉरी ये हमारी जो खीर है बन करके तैयार हो जाएगी। तो इसमें हम कुछ केसर के धागे डाल देंगे। तो ये भी खीर हमारी बन करके फ्रेंड्स तैयार है। तो आप चलते हैं यहाँ karela. तो karela के देखिए यहाँ पे कलर चेंज हो गया है और ये काफ़ी हद तक इसमें सूख भी चुके हैं। तो इस तरह से हमें karela को फ्राई जब तक करते रहना जब तक ये अच्छे से बिल्कुल ड्राई नहीं हो जाते हैं। और ये आप देख पा रहे हैं कि सुकड़ करके काफ़ी ये छोटे छोटे से दिखने लगे हैं। तो इस तरह से हमें karela को तेल में अच्छे से बिल्कुल पका लेना है। तो आपकी जो karela होंगे बिल्कुल भी आपके करवाएंगे नहीं और इनकी करवाट पता भी नहीं चलेगी। वैसे तो karela जब करवाट रहते हैं तभी ये फ़ायदेमंद रहते हैं, फिर भी यदि आप इस तरह से बनाना चाहते हैं तो आप बना सकते हैं। तो इधर हमने जो मसाले वाला पेस्ट पीस करके रखा हुआ था इसको भी हम इसी के ऊपर डाल देंगे। तो मसाला आपने देखा होगा कि ये प्याज और टमाटर की वजह से काफ़ी ये गीला है, तो इसके वजह से जो हमारे karela होंगे वो सॉफ्ट हो जाएंगे, क्योंकि जो karela तेल में फ्राई होते हैं तो वो काफ़ी क्रिस्पी हो जाते हैं। तो इस तरह से अब हमें पानी डालने की भी ज़रूरत नहीं है और जो हमारा मसाला थोड़ा सा पानी डाल करके धुल के इसी में डाल देंगे और इसको हम अच्छे से पकने देंगे। आप चाहें तो फ्रेंड्स थोड़ा सा ढक भी सकते हैं, पर ढकने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती क्योंकि इसमें जो टमाटर का प्याज का पानी है काफ़ी पानी निकलता है, तो इसके वजह से हमारे जो karela होंगे बहुत ही सॉफ्ट हो जाएंगे। साथ में हमने थोड़ा सा नमक डाल दिया था, अभी थोड़ा सा नमक हम और मसालों के साथ में भी डालेंगे। तो अब हमें इस प्याज और साथ में जो हमने सारा पेस्ट बनाया हुआ है इसको हमें अच्छे से भुनने देना है। तो जब तक हमारा ये प्याज लहसुन का पेस्ट भुंज रहा है तब तक हम दाल भी इधर पका लेंगे और कुछ हम डालेंगे इसमें पिसे हुए मसाले। तो लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा स्वाद के अनुसार नमक, नमक हम थोड़ा सा संभल के डालेंगे क्योंकि हमने पहले भी डाल दिया था। थोड़ा सा डालेंगे आधी चम्मच हल्दी पाउडर, थोड़ा सा डाल देंगे इसमें जीरा पाउडर, थोड़ा सा डाल देंगे हम गरम मसाला, और साथ में डाल देंगे थोड़ा सा धनिया पाउडर। अब हमें इसमें फ्रेंड्स डालने हैं कुछ खड़े मसाले। तो अभी थोड़ा सा मसालों को हम भुंजने देंगे। इसके बाद जो इसके हम खड़े मसाले डालेंगे ना, इसमें karela ki sabji में स्वाद को और दोगुना बढ़ा देंगे। तो हमें इसमें मसाले डालने हैं खड़े, तो थोड़ा सा डालेंगे इसमें धनिया आधी चम्मच, वो भी खड़ी वाली, और साथ में ही हम डालेंगे इसमें एक चम्मच सौंफ। सौंफ karela में ज़रूर डालें, इससे जो karela का टेस्ट होता है बहुत ही स्वादिष्ट बन करके तैयार होता है। और साथ में ही हम खड़े थोड़े से डाल देंगे इसमें जीरे। तो इस तरह से देखिए मसाले जो हमारे होंगे वो बहुत ही अच्छे से पक जाएंगे। और मैंने यहाँ पे थोड़ा सा काली मिर्च का पिसा हुआ पाउडर भी इसमें यूज किया है, जो हम डाल देंगे। अब हमें क्या करना है, यदि आपके पास खटाई पाउडर है तो आप खटाई पाउडर एक चम्मच इसमें डाल दीजिए, और यदि नहीं है तो आपको इसमें आधा नींबू का रस निचोड़ करके डाल देना है। तो मैं भी यही सेम करूँगी, मेरे पास आज खटाई पाउडर नहीं था तो मैं थोड़ा सा आधा नींबू का रस इसमें निचोड़ करके डाल दूँगी। इससे जो हमारे karela होंगे बिल्कुल भी करवाएंगे नहीं और ये खाने में भी बहुत ही लाजवाब लगेंगे। karela ki sabji यदि दाल के साथ में हो तो मज़ा ही कुछ और है। और हमारे यहाँ बुंदेलखंड में यदि karela बनाते हैं तो अरहर की दाल को ज़रूर बनाया जाता है। तो फ्रेंड्स आप चाहें तो इस तरह से बना करके तैयार कर सकते हैं। और इस तरह से जो karela होते हैं ये मसाले वाले karela बहुत ही खाने में स्वादिष्ट लगते हैं। और इस सब्जी को आप चाहें तो एक दो दिन स्टोर करके रख भी सकते हैं, आपकी सब्जी ये ख़राब भी होने वाली नहीं है, क्योंकि हमने इसमें बिल्कुल ही पानी नहीं यूज किया है। और अभी मैं दिखाऊंगी कि मैं सब्जी को बनने के बाद ये कितनी सुंदर लगती है, देखने में तो है ही ये और खाने में भी बहुत ही लाजवाब लगती है। तो अब देखिए मसाले हमारे ये कितने अच्छे से इसमें पक चुके हैं और इससे खुशबू भी बहुत ही अच्छी आती है। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा यदि कसूरी मेथी डाल देंगे तो फिर तो सोने में सुहागा ही है। तो आप इसके बाद जैसे सब्जी आपकी पक जाए तो थोड़ा सा क्रश करके कसूरी मेथी डाल दीजिए। मेरे पास आज नहीं थी, इसके वजह से मैंने नहीं डाला हुआ है। यदि आपके पास है तो आप इसमें ज़रूर डालिए। और लास्ट में आप डाल दीजिए थोड़ा सा हरा धनिया। अब हमें क्या करना है, इसको और अच्छा सा फ्लेवर देने के लिए हमें डाल देना है इसमें छोटी चम्मच आधी से आधी, छोटी चम्मच जो खाने वाली नॉर्मल चम्मच होती है उससे हमें आधी से आधी डालना है, आधा किलो karela में, ज़्यादा नहीं डालना है। वैसे आपकी पता चले कि एक चम्मच भर करके डाल दें तो बिल्कुल ज़्यादा नहीं डालना है, बिल्कुल थोड़ा सा डालना है। अब हमने बेसन यहाँ पे कच्चा डाला हुआ है, तो अब हम क्या करेंगे, इसको हम थोड़ा सा मसालों के साथ में भुनने देंगे। तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बस ज़रा सा ही टाइम लगेगा और ये हमारे karela की स्वादिष्ट सब्जी फ्रेंड्स बन करके तैयार हो चुकी है। तो चलिए हम दिखाते हैं हमारी आज की सब्जी बन करके कैसे तैयार हुई है। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारी karela की गरम-गरम बहुत ही खुशबूदार सब्जी। और ये हम बताएं कि बता नहीं सकते हैं कि इतनी स्वादिष्ट लगती है खाने में, ना ही तो ये बिल्कुल भी कड़वाएगी और आपके बच्चे इसको चाट चाट के खा जाएंगे। तो एक बार मेरी तरह से फ्रेंड्स बना करके ज़रूर देखिए, ये खाने में बहुत ही फ़ायदेमंद तो है ही है और खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट भी है। तो आप जब भी कुछ स्पेशल बनाना चाहते हैं तो एक बार karela ki sabji को बना करके ज़रूर ट्राई कीजिए। तो मैंने यहाँ पे बनाए हुए थे चावल, साथ में अरहर की दाल और यहाँ karela ki sabji, और साथ में ही मैंने बटर स्कॉच वाली बनाई थी यहाँ पे खीर। तो आप रोटी के साथ में, चावल के साथ में इसको खा सकते हैं। फ़िलहाल मेरे यहाँ चावल के साथ में सब लोग खाने जा रहे हैं। तो फ्रेंड्स एक बार बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए और वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए। और आप ये वीडियो मेरा कहाँ से देख रहे हैं एक बार मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, ताकि जो नेक्स्ट वीडियो बनाऊँ उसमें मैं आपका थैंक्स बोल सकूँ। तो आज के लिए इतना ही, कल आपकी पुष्पा फिर हाजिर होगी नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और हमारी रेसिपी के साथ यूँ ही आप बने रहिए। तो चलते हैं फ्रेंड्स, ओके बाय बाय।